Hello student and good evening all of you. Student, मैं आज आपको बताने वाला हूं PNST गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज की जो सीट्स कहां कहां पर बची हुई है और कैसे क्या आपको काउंसलिंग करवाना है। तो सभी स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट्स हमारे यूट्यूब चैनल GKM पर जो भी स्टूडेंट्स नए हैं, सबसे पहले क्या कर लें, इस यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आप क्या कर लें, सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब के अलावा मैं आपको एक चीज़ और, जो इस स्टूडेंट हैं जो PNST की तैयारी कर रहे हैं वो PNST की तैयारी अपनी कंटिन्यू भी कर सकते हैं GKM के साथ में। GKM का जो प्ले स्टोर पर आप जाएं, GKM के एप्लीकेशन से ऐप डाउनलोड करके वहां से टेस्ट सीरीज भी आप परचेस कर सकते हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूं इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़। ऐसे जो स्टूडेंट जो इसमें चैनल पे फर्स्ट हैं वो सबसे पहले जाकर टेलीग्राम ग्रुप वगैरह होगा, व्हाट्सअप ग्रुप वगैरह जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। स्टूडेंट, इसमें आज मैं बताने वाला हूँ आपको सारी चीज़ें, इन्फॉर्मेशन बैक टू बैक इसमें इन्फॉर्मेशन दूंगा इस वीडियो के माध्यम से। तो सभी स्टूडेंट यहाँ तक बने रहे लास्ट तक और सारी इन्फॉर्मेशन को अच्छे से देखें। स्टूडेंट, सबसे पहले मैं यदि बात करूं कि ये जो कॉलेज की जो काउंसलिंग हो रही है कौन सी हो रही है, PNST Second Round की काउंसलिंग हो रही है। किसकी हो रही है बेटा? PNST Second Round की काउंसलिंग हो रही है। और इसमें मैं आपको बता दूं कि इसमें सेकंड राउंड की काउंसलिंग हो रही है। कौन से राउंड की हो रही है? सेकंड राउंड की काउंसलिंग की हो रही है। और इसमें सेकंड राउंड के अंदर टोटल जो कॉलेज के ट्रेनिंग सेंटर्स हैं वो कितने रहने वाले हैं? दस ट्रेनिंग सेंटर्स रहने वाले हैं। कितने रहने वाले हैं स्टूडेंट? दस। इसमें क्या रहने वाले? ट्रेनिंग सेंटर रहने वाले हैं। इसमें अपन बात कर लेते हैं दस कौन कौन से ट्रेनिंग सेंटर रहने वाले हैं। फर्स्ट में जैसे आपको देखने को मिल रहा होगा कौन सा रहने वाला है, मंदसौर रहने वाला है, सतना रहने वाला है, रायसेन रहने वाला है, झाबुआ, विदिशा, इसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा, Jabalpur, उज्जैन, देवास, दतिया और अनूपपुर। अब सभी स्टूडेंट को एक चीज़ का इंतजार है कि सर इनके अंदर सीट्स कितनी क्या बची हुई है, कितनी स्टूडेंट सीट्स कितनी क्या बची हुई है, इन सीट्स के अंदर सर हम काउंसलिंग कैसे करवाएं और कौन-कौन से स्टूडेंट काउंसलिंग करवाएं, ये सभी स्टूडेंट का डाउट है। तो स्टूडेंट, मैंने ये जो चीज़ बता रहा हूँ, ये जो मैंने चीज़ बताई है आपको कहाँ से बताई है, ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन के थ्रू मैंने सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देते जा रहा हूँ। और कोई इन्फॉर्मेशन आपको समझ में नहीं आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। इसके अलावा मैं बता देता हूं कि कौन-कौन से स्टूडेंट इसमें काउंसलिंग करवा सकते हैं और कहां कितनी क्या सीट्स रहने वाली हैं। यहाँ पे अपन बात कर रहे हैं टोटल सीट्स आप गवर्नमेंट कॉलेजेस की टोटल सीट्स बताने वाला हूँ। इसमें ये जो ओवरऑल सीट्स मैं बताने वाला हूँ, ये जो ओवरऑल सीट्स रहेगी ये कौन-कौन सी कैटेगरी के बारे में बताऊँगा मैं। ओबीसी कैटेगरी हो गई, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हो गई, एसटी कैटे-, एसटी कैटेगरी हो गई, एससी कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, इसमें और जनरल के जो स्टूडेंट्स हैं उन सारे स्टूडेंट की सीट इसमें इंक्लूड करके मैंने बताई है। अब मैं आपको बता देता हूँ इसमें कितनी क्या सीट्स वगैरह का है। यहाँ पर जैसे कि आपको फर्स्ट में देखने को मिल रहा होगा क्या चीज़, मंदसौर देखने को मिल रहा है। स्टूडेंट्स, मंदसौर के अंदर कितनी सीट्स हैं, ग्यारह सीट्स रहने वाली है। सतना के अंदर यदि मैं बात करूँ कितनी सीट्स रहने वाली है, बाईस सीट्स। रायसेन के अंदर कितनी रहने वाली है, सत्रह सीट। इसके अलावा मैं बात करूँ झाबुआ, झाबुआ के अंदर रहने वाली आपकी बारह सीट्स रहने वाली है। विदिशा के अंदर चौदह सीट्स, Jabalpur के अंदर तेरह सीट्स, उज्जैन के अंदर सत्रह सीट्स, देवास के अंदर कितनी सत्रह सीट्स, इसके अलावा मैं बात करूँ दतिया और अनूपपुर, तो दतिया के अंदर 17 सीट्स और अनूपपुर के अंदर कितनी सीट्स रहने वाली है, 5 सीट्स। यदि मैं इनका टोटल यदि करूँ कि कितनी क्या सीट्स हैं, तो टोटल स्टूडेंट कितनी है, 145 सीट्स रहने वाली है। कितनी रहने वाली है स्टूडेंट, 145 सीट्स इसमें रहने वाली है, जिस पर क्या है कि PNST के सेकंड राउंड की काउंसलिंग होने वाली है। किसकी, PNST के सेकंड राउंड की काउंसलिंग होने वाली है। अब आपको काउंसलिंग के बारे में तो मैंने बता दी, अब इसमें मैं बता दूं कि इसमें सीट्स सबसे ज़्यादा सीट्स की यदि मैं बात करूं स्टूडेंट तो कहां पर रहने वाली है, 22 सीट्स कहां पर रहने वाली है आपकी, सतना के अंदर रहने वाली। कितनी स्टूडेंट सीट्स रहने वाली है, 22 सीट्स रहने वाली है। तो जो भी स्टूडेंट कौन कौन सी कैटेगरी मैंने यहाँ पे बताया, जनरल हो गया, EWS हो गया, OBC हो गया, ST category हो गई, SC category हो गई, ये जितनी भी स्टूडेंट की कैटेगरी के हैं, ये सारे स्टूडेंट्स के लिए मैंने जो सीट्स बताई उनके लिए सारी इन्फॉर्मेशन मैंने अभी आपको दी है। और इसमें टोटल ऑफ सीट्स की मैंने बात की, टोटल ऑफ सीट्स कितनी इसमें रहने वाली है, 145 सीट्स रहने वाली है। एक चीज़ और मैं बता दूं, सभी स्टूडेंट का एक चीज़ का डाउट है, बोले कि सर इसके अंदर हम कौन-कौन से स्टूडेंट इसमें काउंसलिंग करवा सकते हैं, राइट, सभी स्टूडेंट का डाउट है। तो इसमें स्टूडेंट मैं बता दूं, यदि आप जनरल कैटेगरी से आते हैं, कौन सी कैटेगरी से आते हैं, जनरल कैटेगरी से आते हैं, ओबीसी कैटेगरी हो गई आपकी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हो गई, ठीक है। इसके अलावा यदि मैं बात करूं एसटी कैटेगरी हो गई, ठीक है, और इसके अलावा यदि मैं बात करूं एससी कैटेगरी हो गई, तो ये जो सारी कैटेगरीज हैं इनमें जो कम नंबर वाले स्टूडेंट हैं, जिनके 35 से 40 नंबर वाले स्टूडेंट हैं, ये काउंसलिंग कदापि ना करवाएं, आप तैयारी में लग जाएं। क्योंकि मैं आपको एक चीज़ बता दूं, तैयारी की यदि मैं बात करूं तो आपके एग्ज़ाम्स आने वाले हैं। कि, किसके एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, PNST जो 2021 के जो एग्ज़ाम्स हैं वो आने वाले हैं, और 2021 के एग्ज़ाम्स में आप सिलेक्शन ले सकते हैं, क्योंकि आप अपना पैसा व्यर्थ न जाने दें और न गवर्नमेंट को दें। क्योंकि यदि आपकी काउंसलिंग के पैसे बचते हैं तो उस पैसे की पैसे से आप GKM के ऐप से अपनी टेस्ट सीरीज वगैरह सारी चीज़ कोर्स परचेस करके आप अपने कोर्स के अंदर क्या कर सकते हैं, आप अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो स्टूडेंट 145 यहाँ पे टोटल ऑफ सीट्स रही है। इस 145 सीट्स पे आपको काउंसलिंग करवाना है। काउंसलिंग की मैंने डेट इसके पहले वाले वीडियो के अंदर सारी चीज़ डेट बता दी है, कब अलॉटमेंट होगा, कब क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने दे दी है। यहाँ तक की चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। अब मैं बात करूँ इसके अलावा कि सर थर्ड काउंसलिंग का कोई ऑप्शन रहेगा क्या? आप सभी स्टूडेंट के कॉल्स आए मेरे पास कि सर थर्ड काउंसलिंग होगी क्या? तो सभी स्टूडेंट को मैं बता दूं, यदि 145 सीट्स में से कोई सी भी सीट्स रह जाती है तो 100% उस पर थर्ड नंबर की काउंसलिंग होगी। ये सभी को मैं चीज़ें बता देता हूँ। तो सभी स्टूडेंट को उम्मीद करता हूँ ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने दी, ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। यदि आपको अच्छी लगी तो इस मेहनत को ज़रूर लाइक करें, इस यूट्यूब चैनल पर आप यदि नए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे स्टूडेंट जिनको अभी तक कोई भी चीज़ का ग्रुप्स वगैरह ओल्ड प्रीवियस ईयर के पेपर और जो क्वेश्चन पेपर हम डालते हैं, टेलीग्राम का हमारा ग्रुप है, उसका नाम है GKM Indore ऑफिशियल के नाम से, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक रहेगा, उसमें जाकर आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ सारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए कुछ न कुछ अच्छी अपडेट लाऊंगा। तब तक के लिए आप बने रहिए। Okay, thank you for watching this video.